कि नमस्कार प्रभासाक्षी देख रहे हैं आप आपके साथ मैं हूं अंके सिंग कारिक्रम है चाहे पर्शमीक्षा और हमेशा की तरह इस कारिक्रम में मौजूद है प्रभासाक्षी के संपादक दोरा नहीं है लेकिन हम आज बात करेंगे हिजाब को लेकर जिस तरीके से हिजाब को लेकर मामला देष में गर्म है आखिरकार ये पूरा का मामला क्या है और इसको राजनितिक रुकते कितना फाइड उठाने की कोशिश की जा रहे हैं यही पहला सवाल सर आपके हैं या पूरा का पूरा मामला क्या है और इतना क्यों है तो चुनाओं के समय जो भी घटना होती है उसको राजिती से किसी तरीके से जोड़ दिया करनाटक का है सुदूर दक्षिन से हम उत्तर में देख रहे हैं और पांच राजियों में चुनाओं हो रहे हैं और यहां का चुनाओं महौल उसको लेकर गरम आ गया है और आप देखे हिजाब का हिसाब कर दिया है बीजेपी ने अगर हम बात करते हैं आपने युनिफॉर्म की बात करें लेकिन बीजेपी तो आगे बढ़कर युनिफॉर्म सिविल कोड तक आ गई है और जिस तरीके से देखे सबसे पहले हमको समझना होगा करनाटक की बात करें तो पहले उस मसले को समझ लेते हैं हमारे यहां पर जो हमारा सम्विधान है सबको अपनी आस्था में जो भी उनके कहा गया है उसके हिसाब से अपने पूजन का अपने आस्था को प्रकट करने का किसी भी धर्म में विश्वास करने का अधिकार देता है लेकिन हम दूसरे के धर्म को ठेस ना पहुचा है यह भी हम सब की मेदारी आप चपकर करता है अब मामला जो हिजाब का ह हिजाब पहने से कोई किसी को रोक नहीं रहा है बात सिर्फ इतनी है कि जो शिक्षन संस्तान है जहां पर ड्रस कोड है और वो सभी के लिए मानने है और यह आज से नहीं है यह बरसों से है तो अभी ये विवाद क्यों खड़ा किया गया सबसे पहले बात यह है तो इसके प जो आपको किसी तरह से अंदोलित करने का प्रयास लगातार किया जाता है पहले शाहीन बाग का अंदोलन चलाएगा पिर हमने देखा कि किसान अंदोलन के दोरान सिखों के मन में नफरत भर्रे का प्रयास किया गया हमने देखा कि अब फिर से हिजाब वाला खड़ा कर दिया गया है तो अब जगा जगा आंदोलन हो रहे हैं लोग अपने बाते रख रहे हैं लेकिन हमको समझना होगा कि जब हम क्लास रूम में बैठते हैं स्कूल में कॉलेज में तो हमको यह नहीं पता होना चाहिए कि मेरा साथी है वह किस धर्म का है किस जाती का है वह मेरा सहपाठी है मेरे साथ मेरी कशल का वित्यारती है तो हम अगर बचपन से ही जाती और धर्म के वीच देंगे तो यह चल कर विश कूल पछला एक क्लास के अंदर और आप घर जाएए आप स्कूल से बाहर रिकलते हैं आप अपना जो भी प्रतीक है धर्म का आप उसको पहनिए कुछ लोग यह कह देते हैं कि भीया जो सीख है वो क्यों पगड़ी पहन कर आते हैं तो आप देखें कि धर में जो बच्पन से पएदा होता है उसको तभी से पगड़ी बांदना शुरू कर देते हैं वह सिर्फ पहन कर आ रहे हैं तो लेकिन जी बिल्कु बिल्कु वो अलग चीज़त को जोड़कर नहीं देखना चाहिए उसके बहाने से हम हिजाब को स्कूल में पहना जो राजितिक मामला गरमा गया अब हमने देखा कि जो वैसी हैं यहाँ पर जिन सभाई कर रहे हैं और राहूल गांधी हैं सबसे पहले उन्होंने इस मुझ्दे को ठादियों ने कहा कि जो बच्चिया हैं उनको शिक्षा आसिल करने से रोका जा रहा है राहूल गांधी इन सब्सक्राइब नहीं चाहती कि वह मुस्लिम बच्चियां पढ़ें अखले शाथा थे उन्हों रामपूर में कल उन्होंने यही बात कहीं तो एक कह सकते हैं कि तूलकिट वाला जो है कि आपने यह कहा अब आपने भी यह कहना है तो सब लोग यह कहेंगे तो हो सकता है कि य टो और में सब्सक्राइब तो और नगीन तो नगし तररीगेंच्स के तुम सब्सक्राइब बनाये परोद औरिह कि जो फोटेशसों के तौन यह दो है कि यह थिजाब सब्सकरा में आके 28 करेंगे जो कि द्राफ तैयार करेंगे और हम गोवा के बाद ऐसा दूसर राज्य होगा उत्राखंड जहां कि समान नागरिक सहिंता होगी और आप देखे कि आप आज सोशल मीडिया पर जिसको देखो चाहे यहां तक कि मैं देख रहा हूं कि बहुत सारे अगरें मुसलम होने चाहिए कोई अलब संख्यक नहीं होना चाहिए जो हमारा समिधान का कानून है समिधान जो चीज़े हैं वही सब पर समान रूप से लागव होनी चाहिए तो आप तेखे कि हीजाब विवात को बिलकुल एक तरह से धोका रख दिया है तो अब आप देखे कि जो हम अभी हरी चरावत ने कहा कि हम आपर मुस्लिम एक विश्वधाले बनाएंगे उत्राखंड में तब उत्राखंड की जनता को यह तैय करना है कि आपको मुस्लिम विश्वधाले चाहिए या आपको कॉमन्स वील कोट चाहिए तो बीजेपी ने एक तो जो वहां पर हिंदू और जो दूसरे वर्ग हैं खास दुरूवी करण का उत्राखंड में प्रयास को कहेंगे ही लेकिन उत्रप्रदेश में जो दूसरे चरण का चुनाव है अंकिर जी उसमें अधिकान सीटे मुस्लिम बहुल है और मुस्लिम बहुल है तो वहां भी धृवी करण एक तरह से हो जाएगा इस बयान के बाद कि लोगों को लगता है कि अगर उत्राखंड में आ सकता है तो उत्रप्रदेश में भी योगी सरकार नहीं हिचकी है तो हो सक आधर्वाजन दिख रहा है कि जो मुस्लिम ब्रक है वो समझिवर्णी और गटवन्दन जरनग करद cops looks on the तो यह उनको भी एक संदेश है और देखना होगा कि अब यह दुरुविक्रण हो पाता है या नहीं लेकिन जो लोग हिजाब कर रहे थे कि कि यह हिजाब का मामला किसके लिए अच्छा हिसाब लेकर 10 मार्श को आता है तो आज के चुनावी कारिकर में यूपी का माहल क्या है यह भी बता ही दीजिए क्योंकि आप ऑन जाउंग है अगर मैं यूपी के चुनाव कारिकम की बता हूं तो आपको अलग-अलग सीटों पर कि अब लग सब्सक्राइब करता है कि उस चैत्र के लिए क्या गोशना की जा रही है सभी पार्टिएं आपने संकल पत्र वचन पत्र गोशना पत्र लाच चुकी है जंतास के सामने सब कुछ है लेकिन मैं उत्तर प्रदेश के मतदाता हूं में जो बड़ी बात देखी है व हमको जो लोग कह रहे हैं कि हम आपको फ्री में कुछ देंगे फ्री की चीज लेने से लोग इंकार कर रहे हैं कि हमको फ्री में कुछ नहीं चाहिए हमको योगी बाबा चोगे तो मुख्य बंते हैं योगी आयतिनाथ की जो लोग प्रेता है हम दिल्ली में बैठकर कल्पना न लोजगारी है भारत में महंगाई है बारत में यह चल रहा है वो चल रहा है लेकिन आप उच्छ आकर देखिए सिर्फ जो रैली में लोग आए हैं उनसे बात करिए आप गाओं में जाए यह खेतों में काम कर रहे हैं लोगों से पूछिए आपको पता लगेगा किसा नराज मत दाता नराज नहीं है जो लोग कह रहे हैं कि परिवर्तन होने जा रहा है मुझे उनकी इस बात में थोड़ा सा लगता है कि शायद वो गलत हैं कि तो उनका भी मत बदल जाएगा कि लोग क्या कह रहे हैं लेकिन लोग कह रहे हैं कि हम इस कंडिडेट को सहलेंगे लेकिन मुक्षमंत्री की तौर पर योगया इतिनात को लाएंगे क्योंकि उनका कहना है कि दीडान की है जोे राशल की तो लोगों की कष oppress के लोग दोगर नंद से बादसेर में कहा है अगर मेरे पापा भी चुनाव में खड़े हो जया तो मैं उनकी जगा योगी जी को बोट दूँगी तो ऐसी लोग पृता अकल्पनी है अविश्वस्नी है हमको छेत्र में देखने को मिल रही है और खासवर पर मुस्लिम भूली राकों में भी यही हाल देखने को मिल रहा है है ग्रह मुंत्री ने भी रक्सा मुंत्री ने भी योगी आइतनात खुदम लोगों का कहना है लेकिन फिर भी मद्दाता जो कह रहा है क्या वही जब मद्दान के दिन करेगा भी यह जानने के लिए हमको 10 मार्च का इंतियार करना पड़ेगा बिल्कुल और हम भी इंतिजार कर रहे हैं 10 मार्च का ताकि लोगों को अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को